वरुन धवन की भतीजी अंजिनी की फिल्म बिन्नी एंट फैमिली का पहला पोस्टर जारी जी हां दोस्तों, मैं नौशाबा और स्वागत है आपका हमारे चैनल एंड बोली मीडिया में जहां होता है आपका एंटरटेनमेंट की दुनिया से डाइरेक्ट कनेक्शन बॉलिवुड में फिल्मी फैमिली से आने वाले अक्टर्स की भरमार है रणबीर कपूर, आलिया भट, अनन्या पांडे, जहनवी कपूर, सारा अली खान के बाद अब एक और स्टार किट को बॉलिवुड में लॉंच करने की तैयारी है ये स्टार किट वरुन धवन के परिवार से है, जिसका नाम अंजिनी धवन है, अंजिनी वरुन धवन की भतीजी है और जल्द ही बॉलिवुड में अपना पहला कदम रखने वाली है उनकी डेब्यू फिल्म का पोस्टर रिलीज किया गया है, बिन्नी एंड फैमिली का फिर्स्ट लुक पोस्टर को बाला जी मोशन पिक्चर्स के इंस्टाग्राम हैंडल पर जारी किया गया पोस्ट सांचा करते हुए कैप्चन में लिखा गया है, पुराने जमाने के संसकार बना माजकल के आधोनिक विचार जटिलताओं से भरी फैमिली है बिन्नी की, पर ये कहानी है हम सब की मिलिए बिन्नी एंड फैमिली से 30 अगस्त को अपने नस्दी की सिनेमा घरों में बात करे फर्स्ट लुक पोस्टर की तो, फिल्म के फर्स्ट लुक पोस्टर पर वरुन धवन सहित कई सेलेब्स ने प्यार जताया है बता दे की, अंजिनी की हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में पहली फिल्म बिन्नी एंड फैमिली होगी इस फिल्म को एक तक अपूर लेकर आ रही है फिल्म का पोस्टर रिलीज होते ही, स्टार्स ने अंजिनी को गुड लग विश करना शुरू कर दिया वरुन धवन ने हाट इमोजी बना कर अंजिनी के लिए अपना प्यार और सपोर्ट दिखाया है तो वहीं अंजिनी धवन की डेब्यू फिल्म पर करन जोहर ने प्यार जताया है उन्होंने कहा कि इस मूवी ने उनकी आँखों में आंसु ला दिये उन्होंने कहा कि अंजिनी पूरी फिल्म में प्यारी लग रही है बिन्नी अंड फैमिली फिल्म की बात करे तो बिन्नी अंड फैमिली हर जेनरेशन की कहानी है इस मूवी में पुराने जमाने के संसकार और मॉडरन जमाने के विचार के बीच के कॉम्प्लिकेशन को दिखाया गया है वही इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात करें तो फिल्म की स्टार कास्ट में पंकज कपूर, राजेश कुमार, हिमानी शिवपुरी और चारुशंकर भी हैं ये फिल्म 30 अगस्त को रिलीज होगी वेल फ्रेंड्स आप कितने हैं एक्साइटड वरुन धवन की भतीजी एंजिनी की फिल्म बिन्नी एंड फैमिली के लिए हमें इस फिल्म से जुड़ी अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और एंटरटेनमेंट से जुड़ी ताजा अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें धन्यवाद